जय श्री कृष्णा। मैं आपको अभी एक अपनी लिखी हुई लघु कथा सुनाने वाला हूं जो आपके लिए प्रेरणादायी हो सकती है। ये आज मैंने लिखी है और आज मेरे पापा का जन्मदिन है, तो उनको समर्पित करते हुए ये लघु कथा मैंने लिखी है। आ, हो सकता है कि आप लोगों को लगे कि ये किस तरह का है, लेकिन जब आप इसका मर्म समझेंगे तो आप समझ पाएंगे कि ये हम सभी के लिए कितना जरूरी है। तो मैं शुरू कर रहा हूं, आप सभी ध्यान से सुनिएगा। पोतना पोछना। पोतना क्या होता है वो आपको समझ में आएगा, उसके ऊपर ये लघु कथा है। घर के बुजुर्गों द्वारा बताई जाने वाली छोटी छोटी बातों में बहुत गहरा सार छुपा होता है, इसलिए उनकी बातों को चुपचाप मान लेने का पहले के बच्चों में पुराने समय में पुराने समय से चलन चला आ रहा है। पर जब पीढ़ी बदल जाती है तब समय के साथ साथ हमेशा सोच भी बदलती जाती है और नए जमाने के बच्चों में अपने घर के बड़े बुजुर्गों के अपने घर के बड़े बुजुर्गों से तर्क करने की आदत पड़ जाती है और बुजुर्गों को भी दमदार तर्क दिए बिना अपनी बातों को मनवाने में कामयाबी हासिल नहीं हो पाती है। ये मैंने शुरुआत में अपने कुछ भाव लिखे थे, अब हम आगे बढ़ेंगे, उसके लिए कुछ लिखा है मैंने। तो हम जानते हैं कि दादी जी दादाजी की उचित बात क्या है और बेटे की कुशाग्र बुद्धि का अपने बच्चों को क्या तर्क दिया गया। ये मैंने एक सारांश आपको बताने की कोशिश करी है कि आगे आपको क्या मिलने वाला है। बात कुछ इस तरह की है।
एक रविवार को परिवार के सभी सदस्यों को एक साथ दिन का भोजन करने का मौका मिला। तब बच्चों ने देखा कि दादी भोजन के लिए थाली रखने से पहले डाइनिंग टेबल को साफ गीले कपड़े से पोंछ रही हैं। तो विक्की ने दादी से पूछा, दादी, काम वाली आंटी तो रोज सुबह टेबल को अच्छे से साफ कर देती हैं, फिर आप अभी क्यों टेबल साफ कर रही हैं? तब दादी ने जवाब दिया, विक्की, सुबह नाश्ते के टेबल पर, सुबह नाश्ते के बाद टेबल का पोतना नहीं हो पाया था, तो इसलिए अभी कर रही हूं। विक्की को पोतना शब्द का मतलब समझ नहीं आया, तो उसने पापा से धीरे से पूछ लिया, पापा पोतना मतलब? पोंछने या साफ करने को ही पोतना कहते हैं, ऐसा विक्की के पापा ने बताया। विक्की ने फिर पूछा, दादी नाश्ता करने के बाद फिर से टेबल क्यों साफ करना है? वो तो कल सुबह काम वाली आंटी साफ कर देंगी ना। और विक्की ने टेबल पे अपना हाथ फेरते हुए आगे दादी से कहा, देखिए ना, टेबल तो एकदम साफ है। तब दादी जी ने कहा, हाँ बेटा, टेबल तो साफ है पर झूठी हो गई है, तो ये झूठी जगह साफ करनी पड़ेगी, हमें झूठी जगह पे भोजन नहीं करना चाहिए। जब दादी ने ये बोला टेबल झूठी हो गई है, झूठी जगह पे भोजन नहीं करना चाहिए, तब विक्की के मन में फिर कुछ नए सवाल आने लगे। तो उसने आगे पूछना चाहा, उससे पहले ही दादी ने बोला कि बेटा अभी हम खाना खा के उठेंगे तब फिर से हम टेबल का पोतना करेंगे और अभी हम हाथ के हाथ कर देंगे तो भूल चूक नहीं होगी कि बाद में करने से रह ना जाए।
विक्की बातों को समझ नहीं पा रहा था तो उसने दादी से सवाल फिर से किया वही कि दादी ये झूठी कैसे हो गई और इसका पोतना करने से क्या होगा? दादी ने कहा, रुको बेटा, अभी बताती हूँ। पहले मैं हाथ धोकर सबके लिए थाली में भोजन लगा के ले आती हूँ। तो इतना बोल के दादी रसोई घर की तरफ बढ़ गई। रसोई में जाके दादी ने देखा कि बहू ने सबकी थालियां लगा ली थी, तो दोनों मिलकर सबकी थालियां बाहर ले आए। अब इतने में दादी कुछ बोलती उससे पहले ही दादाजी ने बताना शुरू किया, बेटा विक्की देखो ऐसा है कि हम भोजन करने से पहले भोग लगाने के लिए ठाकुर जी को आमंत्रित करते हैं, तो आप ही बताओ बेटा, ठाकुर जी को झूठी जगह पर थाली रखकर पड़ोसी गई सामग्री में कैसे हम भोग लगाने के लिए आमंत्रित कर सकते हैं? विक्की ने कहा, नहीं दादाजी ऐसा तो हम नहीं कर सकते, पर ये ठाकुर जी कौन है? अच्छा अच्छा याद आया, आप और दादी कृष्ण भगवान को ठाकुर जी कहते हैं। दादाजी की बात सुनकर विक्की थोड़ा सा शांत हुआ, उसे कुछ बातें समझ में आई, पर फिर भी उसके मन में कुछ विचार तो चल रहे थे। सभी ने भोजन शुरू करने से पहले आंखें बंद कर हाथ जोड़ के प्रभु का स्मरण कर भोग लगाया, फिर भोजन करना शुरू कर दिया। विक्की के पापा को लगा कि विक्की कुछ तो अभी सोच रहा है, तो उन्होंने विक्की से कहना शुरू किया, सुनो विक्की, आपको मेरी बातों के तर्क से पता चल जाएगा पोतना करना क्यों जरूरी है। विक्की ने भी उत्सुकता से कहा, हाँ पापा बताइए। विक्की, जब हम सभी लोग रेस्टोरेंट या होटल में खाना खाने के लिए जाते हैं तब वहां पर टेबल पर बैठने से पहले वेटर से या मास्टर से टेबल और कुर्सी को साफ करने के लिए बोलते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि वो झूठी होती है, किसी और ने उस पर खाना खाया हुआ होता है।
और कई बार तो हम टेबल के ऊपर जो कपड़ा बिछा रहता है उसको भी बदलने का बोलते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा गंदा हो चुका होता है। उसके बाद ही हम खाना खाने के लिए उस टेबल के लिए बैठते हैं चेयर पर। विक्की ने कहा, हाँ पापा, ये बात तो बिल्कुल सही है। तो पापा ने आगे कहना जारी रखा, विक्की, जब हम होटल या रेस्टोरेंट में झूठी जगह बैठकर खाना नहीं खाते हैं तो फिर घर में भोजन करते समय इस बात को क्यों भूल जाते हैं? विक्की को बात पूरी तरह से समझ में आ गई। फिर उसने सभी को याद दिलाया कि हम चाचा जी की शादी में जब गए थे तब दाल बाफले का जो भोजन हमने किया था तो पालकी मार के किया था, और एक पंगत के उठने के बाद दूसरी पंगत को बिठाने के पहले वहां पर पूरी तरह सफाई की गई थी। तो इसका मतलब वही था कि झूठी जगह पे कोई भी बैठना पसंद नहीं करता। बातों के साथ साथ सभी का भोजन भी करना जारी था, इसलिए बातों के साथ भोजन भी समाप्त हो गया। भोजन के बाद जब सब बर्तन वहां से हटा लिए गए तो विक्की दादी के पास गया और दादी से बोला, दादी आप कपड़ा मुझे दीजिए, आज से पोतना मैं करना शुरू करूंगा और रोज मैं ही किया करूंगा। इस बात पे खुश होकर दादी ने विक्की को गले से लगा लिया। बस इतनी सी ये लघु कथा थी दोस्तों। इससे शिक्षा क्या मिलती है? साफ सुथरे स्थान पर भोजन करने से स्वास्थ्य लाभ मिलता है। इसलिए हर बार भोजन करने से पहले और भोजन करने के बाद भोजन करने के स्थान की गीले और साफ कपड़े से पोंछकर सफाई कर लेना चाहिए। एक बार फिर से मैं दोहराता हूं अपनी बात को कि गीले कपड़े और साफ कपड़े से जिस जगह पे आप खाना खा रहे हैं, भोजन कर रहे हैं, उसकी पहले और बाद में सफाई कर लेना चाहिए, तो वहां पे कोई जीवाणु या कीटाणु भी नहीं आएंगे। लेखक का मतलब कि मेरा एक संदेश भी मैं आपको देना चाहूंगा दोस्तों। इस छोटी सी कहानी के माध्यम से मैं जो आपको संदेश देना चाह रहा हूं वो क्या है, हमारे बुजुर्गों ने अपने बुजुर्गों से, हमारे बुजुर्गों ने अपने बुजुर्गों से और कुछ अपने अनुभवों से जो बहुत बढ़िया बातें सीखी हैं, वह हमारी पीढ़ी के लिए बेहद उपयोगी हैं, जिनको अपनाकर हम अपने जीवन में बहुत सारे अच्छे सुधार ला सकते हैं। तो आप सभी से यही निवेदन है कि आप अपने बुजुर्गों की बातों को ध्यानपूर्वक सुना कीजिए और कोशिश कीजिए कि बिना तर्क, जैसे हमारे बुजुर्ग अपने बुजुर्गों की बातें मान लिया करते थे, वैसे हम भी उनकी बातें मान लिया करें और उसका अनुसरण करके उसका लाभ उठाएं। और अगर आपको लगता है कि आपकी बात तर्कसंगत है तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों करना चाहिए। उनके पास जवाब होगा तो वो दे देंगे, नहीं होगा तो आप उस काम को करना शुरू कीजिए। यही मेरा एक छोटा सा मैसेज है। Thank you, thank you very much. तो आप सभी जो ये वीडियो देख रहे हैं और जिन्होंने एंड तक पूरा वीडियो देखा है वो मुझे जानते ही होंगे, और जो नहीं जानते हैं उनको मैं अपना पूरा परिचय दे देता हूँ। मेरा नाम विकास अग्रवाल है, बिंदल मेरा गोत्र है और भोपाल शहर से हूँ। दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल भी है जिस पे आपको कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलेगा, तो आप उस यूट्यूब चैनल पे आ सकते हैं, उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये वीडियो भी आपको यूट्यूब चैनल पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे मिलेगा, तो आप वहाँ पे इसको देखिए। और साथ में आप बेल आइकॉन को क्लिक कर लेंगे, मेरे फेसबुक पेज को लाइक कर लेंगे, मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर लेंगे, तो ऐसे ही लगातार नए वीडियो आपको मिलते रहेंगे। Thank you, thank you very much. जय श्री कृष्णा।